Hello friends, good morning to all. आज हम पढ़ेंगे C H O M C Q part second, यानी कि सी एच ओ के अंदर आने वाले कुछ इंपॉर्टेंट एम सी क्यू को डिस्कस करेंगे। आपको क्या करना है, इस पूरे लेक्चर को देखने से पहले एक पेन और कॉपी लेके बैठना है। उसके अंदर उन चीज़ों को नोट करना है जो आपके लिए नई चीज़ है, लेकिन उन चीज़ों को नोट नहीं करना है जो आपको आती है। अगर आपको पता है normal blood pressure one twenty by eighty M M of H G होता है, तो आपको उसको बार बार रिवाइज़ नहीं करना है। आपको क्या करना है, एग्ज़ाम को कम टाइम है तो आपको क्या करना है, उन चीज़ों को ज़्यादा इंपॉर्टेंट देना है जो आपका वीक पॉइंट है, जो आपको कम आती है, उनको रिवाइज़ करना है, उनको पढ़ना है। तो आज का हमारा जो फर्स्ट एमसीक्यू है वो ये है, hepatitis B vaccine schedule in adult. MCQ आपको पूछ रहा है हेपेटाइटिस जो बी का वैक्सीनेशन होता है वो एडल्ट के अंदर कैसा शेड्यूल रहता है। ऑप्शन ए कह रहा है जीरो, वन मंथ और टू मंथ। ऑप्शन बी कह रहा है two month, four month and six month. Option C कह रहा है zero, six month, twelve month. Option D कह रहा है zero, one month and six month. यानी कि एडल्ट के अंदर हेपेटाइटिस का जो शेड्यूल रहता है वो क्या रहता है, ऐसे रहता है। ये जो ऑप्शन डी वाला है ये करेक्ट आंसर है इसका। एडल्ट के अंदर क्या होता है, जैसे आज मैंने वैक्सीन लगाई है, वापस मुझे एक महीने बाद लगा देनी है, फिर मुझे इस महीने से सिक्स मंथ बाद लगा देनी है। तो ये क्या रहता है एडल्ट के अंदर, जो कि अगर आपको चिल्ड्रन के अंदर पूछे तो भी ये क्या रहेगा, सेम रहेगा। अगर आपको चिल्ड्रन के अंदर शेड्यूल पूछे तो भी ये क्या रहेगा, एडल्ट वाला सेम रहेगा। लेकिन जब हम जो यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम पढ़ते हैं उसके अंदर हम क्या पढ़ते हैं, इन्फेंट का शेड्यूल पढ़ते हैं। तो इन्फेंट के अंदर कब लगाते हैं, जब वो बच्चा पैदा हो जाता है उसी दिन लगा देते हैं। वापस जो बच्चा सिक्स वीक का हो जाता है तब लगा देते हैं अपन। फिर जब वो बच्चा फोर्टीन वीक का हो जाता है तब लगा देते हैं। ये किसके अंदर रहता है, इन्फेंट के अंदर। किसके अंदर, इन्फेंट के अंदर क्या रहता है, जीरो, सिक्स वीक और फोर्टीन वीक। लेकिन एक और प्रोटेक्शन चलता है, रैपिड प्रोटेक्शन जिसको बोलते हैं हम। ये जो ऑप्शन ए है ये किसके लिए है, रैपिड प्रोटेक्शन के लिए। किसके लिए है, रैपिड प्रोटेक्शन के लिए, कि अगर कोई आदमी को हमें रैपिडली प्रोटेक्ट करना है हेपेटाइटिस बी से, तो हम क्या करते हैं, एक वैक्सीन आज लगा दी, फिर उसको एक महीने बाद लगा दी, फिर उसको हमने दो महीने बाद लगा दी, तो इसको हम बोलते हैं रैपिड प्रोटेक्शन। लेकिन इस एमसीक्यू का जो करेक्ट आंसर है वो क्या है, डी। नेक्स्ट एमसीक्यू अपना, within how many population is a primary health centre establish, यानी कि कितनी पॉपुलेशन पर प्राइमरी हेल्थ सेंटर एस्टेब्लिश किया जाता है। ये जो ऑप्शन ए है जो है तीन हज़ार से पाँच हज़ार, इसके अंदर क्या है, ये सब सेंटर की पॉपुलेशन है। कितनी है, सब सेंटर की। अगर कोई हिलीज एरिया है, पहाड़ी इलाके वाले, तो उसके अंदर तीन हज़ार की पॉपुलेशन पर एक सब सेंटर बना देते हैं। लेकिन अगर कोई अर्बन शहरी इलाका है उसके अंदर हम क्या करते हैं, पाँच हज़ार की पॉपुलेशन पर एक सब सेंटर बना देते हैं। अगर आपको कोई पूछे कि सब सेंटर के ऊपर कितना स्टाफ होता है, आपको जवाब देना है दो से तीन। अगर आपको पूछे इसकी बेड कैपेसिटी कितनी होती है तो दो। अगर आपको पूछे कि इसको रेगुलेट करने वाली कौन कौन सी बॉडी होती है, आपको जवाब देना है सेंट्रल गवर्नमेंट। कौन, सेंट्रल गवर्नमेंट जो होती है वो प्राइमरी ये इसको सब सेंटर को रेगुलेट करती हैं। कैसे? अब जब आप सब लोग कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर बनोगे तब जो आपको पोस्टेड किया जाएगा वो कहाँ किया जाएगा? सब सेंटर पर। भारत के अंदर CHO की पोस्ट को क्रिएट करने के लिए जो उसका पर्पस था वो क्या था कि जितने भी अपने सब सेंटर है उनको क्या करना है, मॉडिफाइड करना है, ताकि क्या हो पेरिफेरल जो हेल्थ सिस्टम है वो इम्प्रूव हो जाए और रेफरल केसेस कम हो जाए। इसीलिए आपको CHO के अंदर एक ब्रिज कोर्स करवाया जाता है और उसके अंदर आपको बहुत सारी प्राइमरी बेसिक चीज़ें सिखाई जाती हैं और बेसिक ट्रीटमेंट सिखाया जाता है, ताकि जो लोगों को अपने हैं घर के पास ही क्या है बेसिक प्राइमरी जो हेल्थ केयर सिस्टम है वो मिल जाए, हेल्थ फैसिलिटी मिल जाए और जो रेफरल केसेज हैं वो कम हो जाएँगे, उनको अर्ली डायग्नोस करके ट्रीटमेंट किया जा सकता है तो रेफरल केसेस कम हो जाएँगे। जो अपने टर्सरी लेवल के इंस्टीट्यूट रहते हैं इनका बर्डन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ऑप्शन बी है, ये किसके लिए है? पीएससी के लिए। पीएससी के लिए किसके लिए है? पीएससी के लिए। अगर आपको कोई पूछे कि बी पीएससी पर कितने बेड होते हैं, आपको जवाब देना है सिक्स। अगर आपको पूछे यहाँ पे स्टाफ कितना होता है, आपको जवाब देना है फिफ्टीन। अगर आपको पूछे इसको कौन रेगुलेट करता है, आपको जवाब देना है स्टेट गवर्नमेंट। कौन? स्टेट गवर्नमेंट जो होती है वो क्या करती है, पीएससी को रेगुलेटरी बॉडी माना जाता है। ऑप्शन सी है, ये किसके लिए है? सीएससी के लिए है। किसके लिए? सीएससी के लिए है। अगर आपको पूछे यहाँ पे बेड कैपेसिटी कितनी रहती है, आपको जवाब देना है थर्टी। और अगर आपको पूछे यहाँ पे स्टाफ कितना होता है तो फोर्टी फाइव से लेकर के फिफ्टी फाइव के बीच में स्टाफ रहता है। और अगर आपको पूछे सीएचसी की रेगुलेटरी बॉडी कौन होती है, तो वो कौन होती है? स्टेट गवर्नमेंट। क्या होती है? State government. लेकिन सब सेंटर का आपको स्पेशल ध्यान रखना है। जब आप CHO बनोगे, जो आपकी सैलरी आएगी तो उसका जो सिक्सटी परसेंट पे है वो कौन करता है? सेंट्रल गवर्नमेंट करती है। और आपकी रेगुलेटरी बॉडी कौन होगी? सेंट्रल गवर्नमेंट आपका रेगुलेटरी बॉडी होगा। और इसका जो राइट आंसर वो क्या है? बी। अपने को पीएससी का पूछा है तो बी। ये दो वैल्यू क्यों रहती है? जैसे बीस हज़ार की पॉपुलेशन कहाँ पे, जहाँ हिली एरिया रहते हैं वहाँ पे बीस हज़ार की पॉपुलेशन पर एक प्राइमरी हेल्थ सेंटर होगा। जहाँ पे अर्बन एरिया रहते हैं, शहरी इलाके, वहाँ तीस हज़ार की पॉपुलेशन पर एक रहेगा। इसीलिए दो वैल्यू को अपन पढ़ते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू अपना, Which of the following human disease is caused by bacteria? कौन सी बीमारी है जो बैक्टीरिया की वजह से होती है? तो पहला ऑप्शन है हेपेटाइटिस ए, ऑप्शन बी है टाइफॉइड, ऑप्शन सी है मीजल्स, ऑप्शन डी है पोलियो। जो हेपेटाइटिस ए है ये किससे होता है? हेपेटाइटिस ए वायरस से होता है और किसको अफेक्ट करता है? लीवर को, यानी कि लीवर का इन्फ्लामेशन होता है हेपेटाइटिस ए वायरस की वजह से। तो ये क्या है? वायरल डिजीज। ऑप्शन सी है मीजल्स, ये भी क्या है? वायरल डिजीज़ है, हाईली कंटामिनेट डिजीज़ होती है और ये ज़्यादातर विंटर सीजन के अंदर लोगों को होती है।
ऑप्शन डी है, ये किससे होता है? पोलियो वायरस की वजह से होता है। पोलियो वायरस की वजह से होता है तो ये क्या है? बैक्टीरियल डिजीज़ नहीं है। ऑप्शन जो बी है हमारा करेक्ट आंसर है टाइफॉइड। इसके अंदर क्या होता है? इसका जो कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म रहता है वो क्या रहता है? सालमोनेला। क्या रहता है? सालमोनेला टाइफी। क्या रहता है? सालमोनेला टाइफी क्या है इसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म रहता है। इसके अंदर आपको दो तीन चीज़ें पूछी जाती हैं कि टाइफॉइड होता क्यों है, क्योंकि जहाँ पे क्या है हाइजीन कम रहती है, प्रॉपर सैनिटाइजेशन नहीं रहता है, वहाँ पे क्या होता है जो फूड और वाटर होता है, जो ड्रिंक ड्रिंकिंग करने के लिए जो वाटर होता है वो क्या है कंटामिनेट होता है और उसको इंटेक करने की वजह से क्या है टाइफॉइड फीवर हो जाता है। इसके अंदर आपको पूछते हैं कि इसके अंदर जो टाइफॉइड में जो फीवर आता है उसका जो पैटर्न कैसा रहता है, स्टेप लेडर टाइप का रहता है। इस तरीके से जो है फीवर का पैटर्न रहता है स्टेप लेडर टाइप का। कैसा रहता है? स्टेप लेडर। इसके अंदर फीवर का पैटर्न कैसा रहता है? स्टेप लेडर। ये एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है। इसके अंदर मरीज़ को क्या होता है, बहुत ज़्यादा डायरिया और वॉमिटिंग होते हैं। कई बार ये फीवर इतना फैटल होता है कि पेशेंट की डेथ हो जाती है और इसको एक और नाम से जाना जाता है जिसको हम क्या बोलते हैं, एंटेरिक फीवर। टाइफॉइड को क्या बोलते हैं? एंटेरिक फीवर, क्योंकि ये रिलेटेड टू किसके है? जीआई सिस्टम से। इस एमसीक्यू का जो अपना राइट आंसर क्या था? बी के टाइफॉइड क्या है? बैक्टीरियल डिजीज़ है। नेक्स्ट एमसीक्यू अपने सामने। With the reference to the National Rural Health Mission, which of the following is not a job of ASHA, a trained community health worker? आपको सबसे पहले जो एमसीक्यू पूछा जाता है आशा की फुल फॉर्म से, तो आपको जवाब देना है accre accredited accredited social social health worker, social health worker. ये क्या है? आशा की फुल फॉर्म है। अब इसने पूछा है इन चारों ऑप्शन में से कौन सा जो जॉब है वो आशा का नहीं होता है। तो ऑप्शन ए कह रहा है woman to the health facility for the continue care checkup, यानी कि ये कंटिन्यू है, ये क्या है? एंटीनेटल। क्या है? एंटीनेटल। इसको क्या बोलना है आपको? Antenatal. Woman to the health facility for antenatal care checkup, ये काम क्या है? आशा का रहता है। ऑप्शन बी क्या है? Using pregnancy test kit for the early detection of pregnancy. जो पेरिफेरल हेल्थ सेंटर होते हैं, सब सेंटर होते हैं, वहाँ पे क्या है प्रेगनेंसी को डायग्नोज करने के जो किट है वो वहाँ पे रहते हैं, तो उनको क्या करती है आशा यूज़ कर सकती हैं प्रेगनेंसी को डायग्नोज करने के लिए। ऑप्शन सी कह रहा है information on nutrition and immunization, यानी कि आशा जो है अपने एरिया के अंदर क्या करेगी, जो न्यूट्रिशन और इम्यूनाइजेशन से रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकती हैं, ये बिल्कुल सही है। ऑप्शन डी कह रहा है conducting the delivery of the baby, तो ये क्या है आशा का काम नहीं है। आशा को क्या करना होता है, institutional institutional delivery institutional delivery के लिए क्या करना है, महिलाओं को एनकरेज करने का काम आशा का होता है, लेकिन डिलीवरी करवाने का काम आशा का नहीं होता है। इसीलिए इस एमसीक्यू का अपना जो सही जवाब है वो क्या है, डी। नेक्स्ट एमसीक्यू अपना, What is the full form of ELISA? ये जो एलाइजा टेस्ट है ये क्या है? सेंसिटिविटी टेस्ट माना जाता है इसको, sensitivity test of HIV. किसके लिए? एचआईवी को डायग्नोस करने के लिए जिस टेस्ट को अपन यूज़ करते हैं उसको क्या बोलते हैं? एलाइजा टेस्ट। ये क्या है? कन्फर्मेटिव डायग्नोसिस नहीं करता है, ये क्या करता है? सेंसिटिविटी। सेंसिटिविटी का मतलब है आपकी बॉडी के अंदर कभी एचआईवी वायरस आया है तो ये आपके सैंपल में उसको डिटेक्ट करता है कि इसकी बॉडी के अंदर एचआईवी वायरस आया है। लेकिन उसको कंफर्म करने के लिए जो हम टेस्ट करते हैं उसका नाम है वेस्टर्न, वेस्टर्न ब्लॉट टेस्ट। क्या नाम है? Western blot test. ये क्या है? एचआईवी का कंफर्मेटिव टेस्ट होता है western blot test. Option A कह रहा है enzyme licensed immune solution activity, option B कह रहा है enzyme linked immune sorbent assay, option C कह रहा है enzyme linked integrated solution activity, option D कह रहा है enzyme lysis immune solution assay. तो जो एलाइजा की फुल फॉर्म है वो है ऑप्शन बी के अंदर लिखी हुई, अपना जो करेक्ट आंसर है ये। एलाइजा की फुल फॉर्म कई बार स्टेट गवर्नमेंट की वैकेंसी के अंदर और CHO की वैकेंसी के अंदर पूछा जाता है, इसीलिए आपको इसकी जो स्पेलिंग है, जो इसकी फुल फॉर्म है उसको करेक्ट याद रखनी है। क्या है? Enzyme linked immune sorbent assay इसकी क्या है? फुल फॉर्म है। नेक्स्ट एमसीक्यू अपना, how many autosome are there in humans. Humans के अंदर कितने ऑटोसोम होते हैं? तो एक जो कंप्लीट सेल होती है उसके अंदर कितने क्रोमोसोम होते हैं? 46। ये किससे बने हैं? ओवम यानी कि सेकेंडरी oocyte और स्पर्मेटोजोआ से बने हैं। और इस सेकेंडरी oocyte के अंदर कितने क्रोमोसोम होते हैं? 23। स्पर्मेटोजोआ के अंदर कितने थे? 23। इसके अंदर ये जो 22 और 22 जो है ये क्या है? ऑटोसोम है। क्या है? ऑटोसोम है। 22, 22 क्या है? ऑटोसोम है। लेकिन इनके अंदर जो एक रहता है वो क्या रहता है? सेक्स क्रोमोसोम, जिसको हम क्या बोलते हैं? सेक्स क्रोमोसोम, या इसी को हम क्या बोलते हैं? एलोसोम। क्या बोलते हैं? एलोसोम। ये क्या रहता है? एलोसोम। ये जो किस लिए है? सेक्स डिटर्मिनेशन की होने वाला जो बच्चा है वो फीमेल चाइल्ड होगा या मेल चाइल्ड होगा, जो डिटरमाइन करने वाला जो क्रोमोसोम है वो क्या है? सेक्स क्रोमोसोम, या हम इसी को क्या बोलते हैं? एलोसोम। मान लो एक जो मेल है उसके पास सेक्स क्रोमोसोम क्या होंगे? एक्स और वाई। एक फीमेल है उसके पास क्या होंगे? एक्स और एक्स। अगर इधर से वाई आ रहा है, इधर से एक्स आ रहा है, तो होने वाला बच्चा क्या होगा? मेल चाइल्ड होगा। क्या होगा? Male child. अगर इधर से एक्स आ रहा है, इधर से एक्स आ रहा है, तो क्या होगा? फीमेल चाइल्ड होगी। क्या होगी? फीमेल चाइल्ड। ठीक है, तो अपने अंदर जब आपने इतनी प्रोसेस को समझा तब इसका राइट आंसर आपको समझ में आ गया कि 22 पेयर्स के अंदर क्या होते हैं? ऑटोसोम होते हैं। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ए। नेक्स्ट एमसीक्यू अपना, Oral contraceptive pills can have, जो ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स रहती हैं उसके अंदर कौन कौन से हार्मोन होते हैं ये पूछा है। ऑप्शन ए कह रहा है एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्ट्रॉन होता है, ऑप्शन बी कह रहा है प्रोजेस्ट्रॉन ओनली होता है, ऑप्शन सी कह रहा है बोथ ए एंड बी होता है, ऑप्शन डी कह रहा है नन ऑफ द अबव. तो जो ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स होती हैं इसके अंदर दोनों हार्मोन रहते हैं, एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन। ये ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव जो पिल है कैसे काम करती हैं, ये क्या करती हैं, ओवुलेशन को इनहिबिट कर देती हैं। क्या कर देती हैं, ओवुलेशन को इनहिबिट करने का काम करती हैं, ओवुलेशन को इनहिबिट करने का काम करती हैं। ये जो प्रोजेस्ट्रॉन ओनली पिल है इसको हम क्या बोलते हैं, मिनी पिल। क्या है, मिनी पिल नाम से आता है मार्केट के अंदर। उसके अंदर क्या आता है, सिर्फ प्रोजेस्ट्रॉन आता है, लेकिन ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव जो पिल्स रहती हैं उसके अंदर एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन दोनों होते हैं। अब जो एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन का जो काम था वो हमने मेंस्ट्रुअल साइकिल की फेजेस के अंदर पढ़ा है। उस लेक्चर को आप ध्यान से पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ओवुलेशन को कैसे इनहिबिट करता है। नेक्स्ट एमसीक्यू अपना, The major criteria for the diagnosis of rheumatic fever include all except option A carditis, option B fever, option C chorea, option D subcutaneous nodule. यानी कि ये जो रूमेटिक फीवर है इसका जो पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म रहता है वो कौन रहता है, group A, group A beta haemolytic, beta haemolytic streptococcus. कौन रहता है, स्ट्रेप्टोकोकस। ये क्या है, इसका पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म है किसका, रूमेटिक फीवर का। और जब हम रूमेटिक फीवर को डायग्नोस करते हैं तो हम क्या करते हैं, एक जॉन्स क्राइटेरिया पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं, जॉन्स भाई साहब थे, उन्होंने क्या दिया था, जॉन्स क्राइटेरिया दिया था रूमेटिक फीवर को डायग्नोस करने के लिए, जिसमें क्या थे, मेजर एंड माइनर क्राइटेरिया दिए थे उन्होंने, माइनर एंड मेजर क्राइटेरिया दिए थे। मेजर के अंदर इन्होंने बोला था कि जो रूमेटिक फीवर आने जो करवाने वाला बैक्टीरिया है ग्रुप ए बीटा हेमोलाइटिक, ये क्या करता है, अपनी बॉडी के कनेक्टिव टिश्यू को अफेक्ट करता है, अपनी बॉडी के चार इंपॉर्टेंट ऑर्गन को अफेक्ट करता है, जिसका नाम है, अगर जब ये ब्रेन को अफेक्ट करेगा तब क्या सिम्टम आएगा, कोरिया, और जब ये हार्ट को करेगा तब क्या आ जाएगा, कार्डाइटिस, और जब ये स्किन को करेगा तब क्या आ जाएगा, सबक्यूटेनियस नोड्यूल, और जब ये जॉइंट को करेगा तब क्या आएगा, पॉलीआर्थराइटिस। क्या आएगा, पॉलीआर्थराइटिस। पॉलीआर्थराइटिस का मीनिंग होता है दो या दो से अधिक जॉइंट का अफेक्ट होना पॉलीआर्थराइटिस कहलाता है। अब जो वर्ड कोरिया है इसका मीनिंग होता है अपनी बॉडी की जो वॉलेंट्री मसल्स हैं इनके अंदर क्या है, इनवॉलेंट्री मूवमेंट स्टार्ट हो जाते हैं, तो ये क्या है, कोरिया को इंडिकेट करता है। कार्डाइटिस यानी कि हार्ट की तीनों लेयर के अंदर इन्फेक्शन होना, इन्फ्लामेशन होना क्या है, कार्डाइटिस। और सबक्यूटेनियस नोडुल मेनली हम डिटेक्ट कहाँ करते हैं, अपने हाथ की जो पाम है इनके अंदर क्या है, जो गोल गोल चकते रेड ब्लीडिंग वाले अंडर स्किन दिखते हैं उसको हम बोलते हैं Subcutaneous needle. Minor criteria के अंदर इन्होंने बताया था सबसे पहले फीवर, दूसरा था आर्थलेजिया, यानी कि आर्थलेजिया का मतलब होता है जॉइंट के अंदर पेन होना। तीसरा इन्होंने बताया था सी रिएक्टिव जो प्रोटीन होता है वो क्या है, प्रेजेंट होता, पॉजिटिव होता है सी रिएक्टिव पॉजिटिव। और ई एस आर जो होती है, ई एस आर क्या है, बढ़ जाती है। ये क्या रहते हैं, माइनर क्राइटेरिया रहते हैं, fever, arthralgia, positive C reactive protein and E S R increase हो जाता है, ये रहते हैं। तो जो ऑप्शन बी है ये कैसा क्राइटेरिया है, माइनर है, तो इसीलिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, बी। जो बाकी तीनों ऑप्शन है वो क्या है, मेजर क्राइटेरिया है। किसने दिए थे, जॉन्स ने दिए थे। स्किन, हार्ट, ब्रेन और जॉइंट को अफेक्ट करने वाला डिसऑर्डर है जिसका नाम है रूमेटिक फीवर। ये बाद में जब हार्ट को अफेक्ट कर लेगा तब ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, रूमेटिक हार्ट डिजीज़ के अंदर। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। बने रहे मेरे यूट्यूब चैनल पे और रोज़ रोज़ हम नए नए एमसीक्यू देखेंगे। आपको क्या करना है, जो चीज़ें आपके लिए नई हैं उनको नोट करना है, जो आपको आती हैं उनको बार बार रिवाइज़ नहीं करना है। Thank you.